दोस्तों, आमतौर पर लोग दफ्तर जाने के लिए मेट्रो, ट्रेन या फिर कैब जैसे वाहनों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन एक शख्स ऐसा है जो रोजाना ऑफिस जाने के लिए हवाई जहाज का इस्तेमाल करता है। मजे की बात तो यह है कि ये उसके लिए ऐसा करना सस्ता पड़ता है। दोस्तों, ऑफिस जाने के लिए हर कर्मचारी अपने मुताबिक माध्यम का चयन करता है। कुछ लोग अपने वाहन से दफ्तर जाते हैं तो कुछ लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर भरोसा करते हैं। कुछ लोग अपने लिए एक साथ महीने भर के लिए कैब या ऑटो भी लगा लेते हैं, लेकिन आज तक शायद ही आपने सुना हो कि कोई रोजाना हवाई जहाज से ऑफिस जाता हो। चलिए आपको एक ऐसे पत्रकार से मिलवाते हैं जो flight पकड़कर दफ्तर पहुंचता है। दोस्तों, आमतौर पर लोग दफ्तर जाने के लिए मेट्रो, ट्रेन या फिर कैब जैसे वाहनों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वॉल स्ट्रीट जर्नल के एक रिपोर्टर Chip Cutter ने यह बताकर लोगों को हैरान कर दिया कि वो ऑफिस जाने के लिए रोज flight पकड़ते हैं। मजे की बात तो यह है कि इसकी वजह से उस पर कोई आर्थिक भार नहीं पड़ता, बल्कि वो तो कहते हैं कि ये उसके लिए सस्ता पड़ जाता है। रिपोर्टर Chip Cutter ने बताया कि New York में काम करने के लिए सप्ताह में तीन बार ओहिओ से उड़ान भरता है। इसके लिए वो सुबह छह बजे flight पकड़ता है और उसे सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट का अलार्म सेट करना पड़ता है। महामारी के दौरान वो घर से काम कर रहे थे और जब साल 2022 में उन्हें दफ्तर जाना हुआ तो उन्होंने New York में रुकने के बजाय ओहिओ से New York flight लेकर जाना शुरू कर दिया। दोनों शहरों के बीच दूरी 900 किलोमीटर की है और वो रोजाना ये सफर तय करते हैं। हालांकि उनकी पर्सनल लाइफ इससे प्रभावित हुई है, लेकिन वे बताते हैं कि ये उनके New York में रहने से ज्यादा सस्ता है। Chip Cutter ने इसके पीछे तर्क ये दिया है कि New York में अगर वो फ्लैट लेकर रहता तो उसे हर महीने के लिए बत्तीस सौ डॉलर यानी दो लाख पैंसठ हजार पांच सौ इक्यासी रुपए देने पड़ते। ऐसे में उनके लिए flight का सफर इससे सस्ता पड़ जाता है और उसकी सेविंग हो जाती है। पहले वो मैनहट्टन में हाई एंड होटल में रुकता था जो उसके ऑफिस के पास था, लेकिन यहां उसके अच्छे पैसे खर्च हो रहे थे, जबकि उसका खाना पीना भी प्रभावित होता था। तो दोस्तों, ऐसी ही Ajab Gajab वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें अपना Knowledge Tv को। Thank you.